नमस्कार, बहुत स्वागत आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. आज और अभी गुवाहाटी में है, कल से आप हमसे गाजियाबाद मिल सकते हैं। गाजियाबाद में मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर व्हाट्सएप करना है और मिलने का समय लेना है। बनारस भी आ रहे हैं, बनारस की भी तारीखें आ चुकी हैं। बनारस में मिलने के लिए कार्यालय के नंबर पर उसी प्रकार से आपको बस बनारस अपॉइंटमेंट लेकर के व्हाट्सएप करना है। और इसके बाद भोपाल में भी आप हमसे मिल सकते हैं। तो बनारस भोपाल का अपॉइंटमेंट आरंभ हो चुका है। मित्रों, श्राद्ध पक्ष सितंबर में, मध्य सितंबर से आरंभ हो जाएगा। लगभग एक माह के बाद श्राद्ध पक्ष लग रहा है। श्राद्ध पक्ष में हम पूरी टीम लेकर के गया जी में उपलब्ध रहेंगे, जहां मिलकर भी कुंडली दिखाई जा सकती है। इसके अलावा आप सब अपने पितरों की शांति की भी व्यवस्था कर सकते हैं। भागवत तक का पूरा व्यवस्था हम वहां करते हैं। आप लोग आइए, आप लोग का साथ रहे, आप लोग हमारे साथ रहें और आरंभ करते हैं। आइए आज का ज्योतिष दिशा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
श्रावण माह शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि है आज। चंद्रमा वृश्चिक राशि में, नक्षत्र विशाखा सुबह दस बजकर तिरालीस मिनट तक, इसके बाद अनुराधा नक्षत्र, योग रहेगा ब्रह्म, तदनुसार दिनांक 13 अगस्त दिन मंगलवार। मंगलवार को राहु काल का समय दोपहर 3 से 4:30 और गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर 12 से 1:30। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त वर्जित रहेगा। इसमें कोई भी नया और शुभ काम आरंभ न करिएगा। गुलिक काल में आप हर नए और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं। हर कार्य आपके बनेंगे, शुभता आपको अवश्य मिलेगी। मेष से लेकर मीन तक अब आइए शुरुआत आज की भविष्यवाणी की। मेष राशि, चंद्रमा की स्थिति आठवें भाव में है और भाग्येश नवमेश हैं, नक्षत्रेश आपके नवमेश हैं। बृहस्पति द्वादशेश भी है।
प्रिय मित्रों, बृहस्पति का नक्षत्र विशाखा आज मेष वालों के जीवन में कुछ मानसिक द्वंद्व देगा। मन कम लगेगा, अचानक से कुछ मुश्किलें आ सकती हैं पढ़ाई में। व्यापार की स्थिति आज सुदृढ़ है, बिजनेस आपके लिए बेहतर परिणाम देगा। प्राइवेट सेक्टर एक अच्छी शुरुआत के साथ चल रहा है। सरकारी क्षेत्र को आज और अच्छा करने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल बेहतरीन है, हर तरह से आपके लिए अनुकूल है। स्वास्थ्य के मामले में खांसी जुकाम की शिकायत, आंखों की दिक्कत और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ भी खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, उतार चढ़ाव से युक्त समय रहेगा। चंद्रमा सप्तम में है, चंचलता घातक, नीच का चंद्रमा, पढ़ाई में कम मन लगेगा। परिवार में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार बेहतर है, बिजनेस की चिंता न करें। बिजनेस में हर प्रकार से आपके लिए आज अनुकूलता रहेगी। निवेश का पूरा फल मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया और बड़ा कर रहा है। प्राइवेट सेक्टर में आप पर आज ईश्वरीय कृपा स्वतः रहेगा। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर परिणाम दिखाएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बेहतर परिणाम रहेगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल हर तरह से आपके लिए कुछ नए शुरुआत की तरह लगेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या और किडनी की दिक्कत दे रहा है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर वृषभ राशि वालों को दाहिनी हथेली पर थोड़ा गुलाब जल लेना है और अपने ऊपर छिड़काव करना है। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, चंद्रमा छठे भाव में आया, उतार चढ़ाव बढ़ाया, मानसिक द्वंद्व रहा।
व्यापार की स्थिति बहुत सकारात्मक, हर तरह से आपके लिए अनुकूल। प्राइवेट सेक्टर वालों को कुछ तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर निर्णय लेना होगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए एक नई शुरुआत देगा, एक नया आरंभ देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता आज बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के साथ तालमेल बिठाने में आप कामयाब रहेंगे। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है मिथुन राशि वालों को? अपने मस्तक पर सामान्य जल से अभिषेक कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, चंद्रमा की स्थिति पंचम भाव में विराजमान है। शिक्षा की स्थिति बहुत बेहतर है, हर तरह से आपके लिए अनुकूल। शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। व्यापार आपके लिए कुछ नया और सकारात्मक कर रहा है। बिजनेस की स्थिति को स्वस्थ वे में आप करेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर परिणाम दिखाएगा, कुछ नए अंश मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र को साधने में आप कामयाब होंगे। सकारात्मकता आपके साथ बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन आप पर ईश्वरीय कृपा के साथ चल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पे कच्चे दूध से तिलक कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। सिंह राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रमा का संचरण रहेगा आज। पढ़ाई आपके लिए आज कुछ नया आरंभ दे रहा है। शिक्षा, शिक्षा की स्थिति आपके हिसाब से चलेगी। शिक्षा में आप ऊंचाई छुएंगे। व्यापार थोड़ा सा तनाव के साथ चलेगा। बिजनेस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर उलझन दे रहा है, संभल कर चलने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र हर तरह से आपके लिए शुभ परिणाम ले आएगा। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता रहेगी। दाम्पत्य जीवन कई तरह से आपको परेशान कर रहा है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति को बेहतर करने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर सफ़ेद चंदन का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। चर्चा कन्या राशि की। यहाँ चंद्रमा तृतीय भाव में आकर थोड़ा आपको विचलित करेगा। मन कम लग रहा है, इधर उधर की चीज़ें उलझाएंगी, पढ़ाई कम हो पाएगी, शिक्षा में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है। व्यापार की स्थिति को आप सुदृढ़ कर सकते हैं, बिजनेस में किसी प्रकार की समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर को नए सिरे से लेकर चलने में आपको कामयाबी मिलेगी। सरकारी क्षेत्र हर प्रकार से आपके लिए शुभता देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभ स्थिति रहेगी। दाम्पत्य जीवन को देखा जाए तो कन्या राशि वालों के लिए बृहस्पति अच्छी पोजीशन पे है। स्वास्थ्य के मामले में खांसी, जुकाम, पेट की समस्या और लीवर से संबंधित दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को अपने हाथों से कुछ भी खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचपन। चर्चा तुला राशि की। सेकेंड हाउस में चंद्रमा विराजमान हुए, पढ़ाई के लिए बहुत बेहतर स्थिति पैदा किए, शिक्षा में हर प्रकार से शुभता है। व्यापार आपके लिए टफ सिचुएशन में है, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, थोड़ी परेशानी की स्थिति आज महसूस करेंगे। प्राइवेट सेक्टर एक नई शुरुआत के साथ चल रहा है, जिस पर आपको गर्व होगा। मेहनत का पूरा परिणाम मिलेगा, धन सैलरी बढ़ जाएगा। सरकारी क्षेत्र सुधारने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता हर तरह से बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन कहीं से भी कोई रुकावट नहीं, परेशानियों से बाहर आएंगे, शुभता आपके लिए पर्याप्त रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द के साथ साथ माइग्रेन की समस्या दिखाएगा। तुला राशि के लिए उपाय के तौर पर आज तुलसी के नीचे की मिट्टी मस्तक से लगा लें। शुभ रंग आपके लिए केसरिया, भाग्य प्रतिशत बावन। वृश्चिक राशि, चंद्रमा आपकी राशि में है, परिस्थितियों को आप आज पकड़ सकते हैं। पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में लाभ होगा। व्यापार कष्ट दे रहा है, परिस्थिति थोड़ी प्रतिकूल रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर प्राप्त कराएगा। प्राइवेट सेक्टर में सकारात्मक स्थिति स्वतः बनेगी। सरकारी क्षेत्र को पकड़ने में आप कामयाब होंगे। कुछ नया और बड़ा स्वतः हो रहा है। दाम्पत्य जीवन की स्थिति को आप साध सकते हैं। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है वृश्चिक वालों को? उपाय के तौर पर अपने कंठ पर हल्का सा शहद लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। धनुराशि, द्वादश का चंद्रमा लंबी यात्रा का संकेत देता है। शिक्षा में अवरोध आ सकते हैं। पढ़ाई की स्थिति बहुत अच्छी नहीं रहेगी। अकस्मात कुछ रुकावट आ सकती है। व्यापार आपके लिए कई तरह से अनुकूल स्थितियां दे रहा है, सकारात्मक स्थितियां दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजगता अनिवार्य है, थोड़ा संभल कर चलने की ज़रूरत है। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर और उत्तम परिणाम देगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति एक दूसरे के प्रति खूब बेहतर ढंग से चलेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी, जुकाम, नेत्र दोष आदि हो सकता है। धनुराशि, प्रयोग के तौर पर आज गौशाला में काले तिल चढ़ाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत पचास। मकर राशि, एकादश भाव के चंद्रमा के साथ कनेक्टेड हैं आज। पढ़ाई कमोबेश नए आरंभ की तरफ इशारा है। विदेश में जाकर शिक्षा ग्रहण करने के विषय में विचार किए होंगे तो वहाँ से भी आपको उन्नति मिलेगी। व्यापार अच्छा है, बिजनेस की चिंता ना करें। बिजनेस में कुछ नया और बड़ा हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति आपके हिसाब से है, सकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा, उत्तम परिणाम प्राप्त होगा। सरकारी क्षेत्र कुछ इधर उधर की बातों से आपको परेशान कर सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को साधने का प्रयास करिए। दाम्पत्य जीवन हर कदम पर आपको अनुकूल स्थिति दे रहा है। दाम्पत्य जीवन में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी। स्वास्थ्य के मामले में आंख की समस्या और कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। मकर राशि, प्रयोग के तौर पर आज तीन पौधों में जल दे दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। अगली राशि कुंभ राशि, यहाँ चंद्रमा दसम भाव में विराजमान हुए। पढ़ाई तो आप संभाल ही रहे हैं, शिक्षा में कोई रुकावट परेशानी नहीं है। आपके हिसाब से सब कुछ बहुत सकारात्मक चल रहा है। व्यापार कई प्रकार से आपको परेशान करेगा, उलझन बढ़ेगा। बिजनेस को संभालने का प्रयास करिए, अकस्मात कुछ समस्याएं आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई शुरुआत दे रहा है, जिस पर आपके लिए अनुकूल स्थितियां रहेंगी। सरकारी क्षेत्र सुधर जाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर में कहीं रुकावट नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अवसर दे रहा है। पति पत्नी के बीच तालमेल जबरदस्त रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख की समस्या बढ़ सकती है। कुंभ राशि, प्रयोग के तौर पर मस्तक पर हल्दी का तिलक करिए। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई में आज कुछ नया आरंभ है। शिक्षा की स्थिति को आप संभाल रहे हैं, इसी के हिसाब से आपको चलने की आवश्यकता है। व्यापार के लिए कुछ नई शुरुआत, कुछ बेहतर शुरुआत, कुछ सकारात्मक शुरुआत। प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, यहाँ पर बहुत अच्छी स्थितियाँ नहीं हैं। सरकारी क्षेत्र अचानक किसी मोड़ पर आकर के आपको परेशान कर सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर को साधें, कुछ परेशानियाँ बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के साथ तालमेल सेट कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में स्वास्थ्य के मामले में पेट, घुटना और हड्डी तीन जगह से आप परेशान रहेंगे। प्रयोग क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पर अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने पीने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। अंतिम राशि मीन के बाद चर्चा आज के सक्सेस की की। दिन को सफल करने के लिए एक उपाय आपका स्वागत कर रहा है। आज चंद्रमा चूंकि विशाखा नक्षत्र में है, बृहस्पति का नक्षत्र है, तो इंडेक्स फिंगर में हल्दी लगाकर थोड़ा सा मिट्टी लगा लें, मंगल बृहस्पति को कनेक्ट करें, कंठ को छुएं और तीन बार अपने पिता का नाम अपने मन में ले लें। बस ये दिन को पूरे सफल कर देगा। हमारे पिता हमारे गुरु भी होते हैं। जीवन में तमाम जगहों पर उनकी बताई हुई, उनकी सिखाई हुई बातें, शिक्षाएं हमारे काम आती हैं। चर्चा अब आगे आज के भाग्याक्षर का। मेष, ताक्षर वृषभ या मिथुन, का अक्षर कर्क पा, सिंह, का अक्षर कन्या चा, तुला, हा अक्षर वृश्चिक धा, धनु, गा अक्षर मकर खा, कुंभ, वा अक्षर मीन जा।
ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर इन्हें काले अक्षरों, लाल अक्षर, लाल इंक से लिखकर और अपने पास रख ले। चंद्र राशि से करना है। चलते चलते आज का आयुष्मान भव दिनांक 13 अगस्त का आयुष्मान भव। उपाय क्या रहेगा? जिसका आज जन्मदिन है, जन्मदिन की शुभकामनाएं। प्रयोग, दो लोगों को दवा का दान, एक बरगद का पौधा कहीं लगाएं, किसी ज़रूरतमंद को खाना खिला दीजिए। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, किसी छोटे बच्चे को भोजन कराकर, किसी ज़रूरतमंद को दवा का दान करके दो पीपल का पौधा कहीं अपने हाथ से लगा दीजिएगा। काम पूरा। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। आज के लिए इतना ही। अनुमति दीजिएगा अपना, और कल से गाजियाबाद में मुलाकात कर सकते हैं 19 तक। 20, 21, 22 बनारस रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, नमस्कार। श्री कृष्णा, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।